मध्य प्रदेश की मुख्य मंत्री शिवरास सिंग चोहान निवाडी मायोजित गड़कुंडार महतसफ में शामिल हुए इस दोराने सियम ने सबसे पहले मौके पर निवाडी कलेक्टर तरूर भटनागर और और च्छा तहसीलदार को ततकाल प्रभाव से हटाने के निर्देश दिये दरसल दोनों अधिकारियों की खिलाफ उन्हें शिकायते मिली थी तो वहीं दोनों अफसरों को हटाने की घोशना के बाद मुख्यमंतरी ने महतसफ कारकरम में शिर्कत की साथी उन्हों ने वहां मौजूद लोगों को संबोध भी किया अपनी जनता की पहता सेवा करते हैं और जितने की सासक लोगतंत में कोई सासक नहीं हो कि सेवक होते हैं हम अपनी जनता के सेवक हैं मैंने निवानी जिला बना रहा है इतना छोटा जिला बन नहीं सकता है लेकिन फिर भी बना है निवानी जिला मुझे प्राणों से प्यादा है क्यां की जनता की बहता सेवा हो इसका प्यास हमारे गोरो विधार भी करते हैं और पुर्भारी मंत्री भी करते हैं धर्मिक नगरी उजएन में दिनो सुझलाम जल समेलन आयुज़ुत किया जा रहा है जिसमें शाविल होने राश्ट्रे स्वम सेवक संग के सर संग चालक डौक्टर मुहन भागवाट धर्मिक नगरी उजएन आए इस दोराद डॉक्टर मुहन भागवत में भगवान महाकालेश्वर के दर्शन और पूजन किये इसके बाद महाकालेश्वर मंदिर परिसर ने जल स्तंब का अनावरण किया बता दे कि महाकालेश्वर मंदिर में 5 दिसंबर से सुजलाम जल महतसब मनाया जा रहा है जिसके अंतरगा चतुर्वेद परायर भी किया जा रहा है किया जा रहा है